फर्स्ट जुलाई 2024 से भारत में नया लॉज, नया कानून लागू हो चुका है। अब भारत सरकार जो कानून लाएंगे उस हिसाब से ही देश के जो जनता है उनको काम करना पड़ेगा, यानी कि हर एक सिटीजन्स के ऊपर लागू ऑटोमेटिकली हो जाता है। अभी यहाँ पर honourable supreme court of India ऐसा कुछ judgement पास करते रहते हैं ना, वो government को मानना पड़ता है, प्लस जनता को भी मानना पड़ेगा। यानी कि Supreme Court का एक बात, एक गाइडलाइन, वो कानून की तरह है। ये सारा जो judgement है ये लैंडमार्क हो जाता है, फिर इसको प्रेसिडेंट के रूप में फॉलो किया जाने लगता है। अभी यहाँ पर honourable supreme court of India ऐसे एक judgement पास किए थे जो government के फेवर में था और अगेंस्ट में था देश के जनता के। सरकार जमीन अधिग्रहण कर सकता है land acquisition Act के तहत। ये land acquisition Act 1984 में डलहौसी नाम के एक ब्रिटिश हुआ करते थे, वो इसको लाए थे। ये उनका ब्रेन चाइल्ड है। इस कानून का मेन मकसद यही था कि भारत के किसानों से किस तरीके से जमीन छीना जाए। बाय the way, सिर्फ किसान नहीं, आप और हम जैसे लोगों का संपत्ति भी government अधिग्रहण एक्वायर कर सकते हैं। किस तरीके से ये judgement देश के आम जनता के अगेंस्ट है, आइए चलिए जान लेते हैं। इससे पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट, एक लाइक कीजिए, कानूनी जागरूकता फैलाने में मेरी मदद कीजिए। तो देखिए, भारत एक कृषि प्रधान देश है। क्या आपके दिमाग में कभी ये क्वेश्चन आया है कि भारत के किसान इस तरीके से भूमिहीन कैसे हो गए? ये ब्रिटिशर्स का ब्रेन चाइल्ड, दुखद तो ये है, आज तक इस कानून के ऊपर बेस करके भारत सरकार जमीन अधिग्रहण कर रहे हैं। लगातार ये कानून का कंटिन्यूएशन देखा जा रहा है अयोध्या, बनारस जैसे शहर में। हालांकि भारत सरकार 2013 में न्यू land acquisition Act लाए हैं, जहां पर जहां पर सोलिटियम अमाउंट को 100% कर दिया गया है। लेकिन आज भी देखा जाता है सरकार मोस्ट ऑफ द केसेस में जमीन अधिग्रहण करने के वक्त ये सारा का सारा कानून का पालना नहीं करते हैं। तो किस तरीके से आपको रकम मिलेगा, मुआवजा मिलेगा, किस तरीके से आपको रिहेबिलिटेशन या फिर पुनर्वासन दिया जाएगा। और यहीं पर जरा जान के रखिए, संपत्ति का अधिकार article 300 capital A of the constitution of India आपका एक लीगल राइट के रूप में आता है। देश के कोई भी कानून में ऐसा कुछ भी नहीं लिखा गया है कि सरकार आपको मजबूर कर सकता है आपका जो जमीन है उसका अधिग्रहण करने के लिए। और यहीं पर Supreme Court judgement जो देश के अगेंस्ट है, टोटल 9 गाइडलाइंस यहाँ पर बताया गया है। सबसे पहले, अगर आपका संपत्ति government एक्वायर कर रहा है, अगर संपत्ति कब्जाना ही है तो लीगल process फॉलो करके कब्जाना पड़ेगा। सबसे पहला process लिखिए। मान लीजिए बंसीलाल नाम के एक आदमी है, उनका संपत्ति government एक्वायर करना चाह रहे हैं पब्लिक पर्पस के लिए। पब्लिक पर्पस में अगर संपत्ति को अक्वायर किया जा रहा है तो 70% लोगों का कंसेंट मैंडेटरी है।
अगर कोई प्राइवेट एंटिटी होता है तो 80 परसेंट लोगों का सम्मति चाहिए होता है property कब्जाने से पहले। तो न्यू कानून के हिसाब से एक सोशल असेसमेंट रिपोर्ट बनवानी पड़ेगी, जिनका मेन पर्पस है जमीन का एक्वायर करना सही है या फिर नहीं है। Number one. Next, social assessment report के एक साल के अंदर अंदर एक नोटिफिकेशन जारी करनी पड़ेगी, दैट इज मैंडेटरी। यहीं पर जरा मान लीजिए ये जो सोशल इंपैक्ट रिपोर्ट है ये नहीं बनता है, डायरेक्ट नोटिफिकेशन आ जाता है, तब आप क्या करोगे? सीधे सीधे हाई कोर्ट में जा करके एक रिट पिटीशन फाइल आप कर सकते हो, ये आपका एक अधिकार है। इस नोटिफिकेशन का वो करेंगे ऑब्जेक्शन। नेक्स्ट, government का ये दायित्व है कि एक जगह अनसेटल करके, यानी कि आपसे एक property छीना जा रहा है तो उसके बदले में आपको कोई संपत्ति, रहने का घर, बंगला, मकान कुछ भी तो देना पड़ेगा, है ना। तो एक जगह आपको अनसेटल किया जा रहा है और दूसरे जगह जा करके आपको बसाया जा रहा है, यानी कि सेटल किया जा रहा है। इस चीज के लिए एक रीसेटलमेंट या फिर रिहेबिलिटेशन स्कीम बनाना बहुत ही जरूरी है, बिकॉज जमीन पर कब्जाया जा रहा है, रिपोर्ट ना बना करके मैटर आगे प्रोसीड कर रहा है, तो इस चीज का भी हाईकोर्ट में जाकर के बंसीलाल चैलेंज कर सकता है। वो कहेगा कि क्यों इस स्कीम को नहीं बनाया गया है। फिर उसके बाद जाकर के नेक्स्ट स्टेप अथॉरिटी एक फॉर्मल डिक्लेरेशन निकालेगा, फिर जाकर ही आगे का प्रोसीडिंग्स शुरू किया जाएगा। लेकिन अगर ऐसा नहीं होता है तो जमीन अधिग्रहण करने का नोटिफिकेशन को लैप्स मानी जाएगी, फिर जाकर ही आगे का प्रोसीडिंग्स, मुआवजा कितनी मिलनी चाहिए, ये प्रोसेस को शुरू किया जाएगा। कंपेंसेशन डिटरमाइन किया जाएगा उस रिपोर्ट के बेसिस पर ही, क्योंकि रिपोर्ट के ऊपर आधार करके ही कंपेंसेशन आपको दिया जाएगा। फॉर्मल डिक्लेरेशन आता है सेक्शन 19 पर, मुआवजा डिसाइड किया जाता है सेक्शन 26 पर। राइट टू फेयर कंपेंसेशन, जरा गौर कीजिए, जरा गौर कीजिए, राइट टू फेयर कंपेंसेशन इस कानून के नाम में ही डाल दिया गया है। आपके पैरों तले से जमीन को छीन लिया जा रहा है, इसका तो एक फेयर कंपेंसेशन, सही कंपेंसेशन आपको मिलना है। इसके लिए तीन मापदंड यहाँ पर दिया गया है कानून के अंदर। सबसे पहला, मार्केट वैल्यू के हिसाब से कंपेंसेशन मिलेगा, government वैल्यू नहीं। नंबर टू, बंसीलाल जी का अपेक्षा क्या है, कंसेंटेड अमाउंट, उसको भी मानना पड़ेगा, अथॉरिटी को लेना पड़ेगा। नंबर थ्री, विसिनिटी में, मतलब आपके आसपास के एरिया में आपको पता चला है कि इस संपत्ति के लिए एक करोड़ रुपए दिया गया है, तो आपको वही प्राइस फॉलो करना पड़ेगा, ठीक है ना। और यहीं पर सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट, इस तीनों के तीनों प्राइस में से जो सबसे हाईएस्ट मैक्सिमम अमाउंट है वही कंपेंसेशन के रूप में देना पड़ेगा। हाईएस्ट मैक्सिमम अमाउंट हाईलाइट कीजिए। न्यू कानून के हिसाब से सॉलिटियम अमाउंट को 100% कर दिया गया है। सॉलिटियम अमाउंट को डिसाइड करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि इस चीज़ के ऊपर बेस कर ही एग्जाम्पल से समझिए, अगर आपके property का मूल्य होता है एक करोड़ रुपए तो फोर टाइम्स यानी कि चार करोड़ रुपए आपको देना पड़ेगा। या फिर अगर आपके संपत्ति कोई अर्बन एरिया में होता है तो आपको देना पड़ेगा two times of the market value, यानी कि दो करोड़ आपको देना पड़ेगा। तो दोस्तों सॉलिटियम अमाउंट इसी पे ही कंपेंसेशन डिसाइड करी जाएगी। और यहीं पर ऐसे एक Supreme Court judgement जो गया देश के जनता के खिलाफ और गया फेवर में भारत सरकार के। तो सबसे पहले देखिए, land acquisition government कर सकते हैं, सेंट्रल government स्टेट government दोनों ही कर सकता है। सरकार के पास पावर ये दिया गया है, पूरा पावर है, लेकिन सरकार करेंगे क्यों? सबसे पहले कोई पार्क बनाने के लिए या फिर सड़क को चौड़ा करने के लिए या फिर आर्मी कोई बेस कैंप बनाने के लिए एटसेट्रा पर्पस में, पब्लिक पर्पस में सरकार कर सकते हैं। लेकिन अगर प्राइवेट पर्पस होता है तो फिर वहां पर और भी स्ट्रिक्ट कानून, रूल्स, रेगुलेशंस फॉलो करना पड़ेगा। लेकिन यहाँ पर सरकार कोई land माफिया नहीं बन सकते। राधेश्याम केस में Supreme Court के जब ये नजर में बात आता है, Supreme Court बोले ये क्या चल रहा है, पब्लिक पर्पस तो ये नहीं है, आप सरासर इसका दुष्प्रयोग कर रहे हो, इस तरीके से government property का डील नहीं कर सकता है। जाकर कि यूपीए government ये कानून लाए, ये कानून क्रांतिकारी साबित हो ही रहा था कि एक और judgement 2020 में आ गया, Indore development authority versus Manohar Lal and others etcetera. इस केस का सुनवाई किया जा रहा था पांच जजेस संवैधानिक पीठ के द्वारा, जहां पर जस्टिस अरुण मिश्रा जी लीड कर रहे थे बेंच को, उनके ही द्वारा दिया गया पहले एक judgement के खिलाफ वही खुद लीड कर रहे थे, वो खुद ही judgement पास कर रहे थे। SLP special leave petition number 9036 9038 of 2016। इस केस में सबसे बड़ा मुद्दा यही था, कब जिनका जमीन अक्वायर किया गया है उनको संपत्ति वापस मिल जाएगा, कब ये जमीन का अधिग्रहण लैप्स हो गया है माना जाएगा। सेक्शन 24 क्लॉज 2 के ऊपर बेस करके इस judgement का सिद्धांत आया। जरा देखिए किस तरीके से कानून का गलत इंटरप्रिटेशन किया गया। With due respect, I am no one, मेरा योग्यता बहुत ही कम है, पर और जो इंग्लिश का और शब्द है, क्या इसको एंड करके पुकारना सही होगा?
That's the question because Supreme Court और को कर दिए एंड, मतलब कि ये दोनों के दोनों शर्तों में से दोनों के दोनों ही होना पड़ेगा आपके केस में, तभी process लैप्स हो गया है माना जाएगा, फिर संपत्ति आपको वापस किया जाएगा। लेकिन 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 कानून में कहा गया था अगर ये दोनों में से कोई एक होता है तब भी माना जाएगा लैप्स हो गया है, संपत्ति हो जाएगा वापस। Supreme Court के इस judgement के वजह से ये प्रैक्टिकल सिचुएशन बहुत ही डिफिकल्ट हो गया, क्योंकि कुछ कुछ केसेस पर देखा जाएगा मुआवजा ठीक तरीके से नहीं दिया गया है, या फिर इस इस कानून बनने से पाँच साल पहले अगर जमीन अधिग्रहण किया गया है और जमीन को फिजिकल पोजीशन नहीं लिया गया है तब माना जाएगा ये process लैप्स है। आप जरा बताइए, दोनों के दोनों सिचुएशन एक इंसान के साथ ही घटित होना क्या पॉसिबल है? हो सकता है उनको मुआवजा सही मिला, एक केस हो सकता है फिजिकल पोजीशन नहीं लिया गया, पर दोनों के दोनों फिजिकल पोजीशन भी नहीं है, मुआवजा भी नहीं है, तब माना जाएगा process लैप्स है। ये तो पॉसिबल नहीं है रियलिटी में। प्रैग्मेटिक सिचुएशन क्या है उसको देखते हुए तो judgement को पास करना चाहिए था। बहुत सारे लोगों को अवार्ड ही नहीं मिला है, पैसा नहीं मिला है, बहुत सारे लोगों का फिजिकल पोजीशन अभी बाकी है, पर पैसा थोड़ा बहुत मिल गया है। तो पीड़ित अभी करे तो करे क्या? तो इस तरीके से कानून गया सरकार के फेवर में और आम जनता के अगेंस्ट में। लॉ मेकर्स का उद्देश्य यही था कि ये दोनों में से कोई एक अगर सेटिस्फाई होता है तो process को लैप्स माना जाएगा, पर Supreme Court का judgement और को कर दिए एंड, मतलब दोनों के दोनों चीज़ें आपके साथ होनी पड़ेगी, फिर लैप्स माना जाएगा। मेरे दिमाग में घुसा नहीं है ये judgement, अगर आपके दिमाग में घुस गया है तो मुझे ज़रा बताइए। यहीं पर आपको रिक्वेस्ट करूंगी थोड़ा सा जागरूक रहे, ये सब के सब कानून के बारे में आप पता कर लीजिए। मेरे साथ लीगल अवेयरनेस फैलाने में जुड़ जाइए, ज़रूरतमंद लोगों के साथ इसको शेयर कीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद आपका।